नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल. मैं हूं मनीषा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ट्रिक एंड टिप्स बताएंगे जो कि रोजमर्रा की जिंदगी में आपके बहुत ही काम आएगी और आपका काम आसान हो जाएगा। तो चलिए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे पूरन पोली बनाना। जैसे कि ये महाराष्ट्र की डिश है और बहुत ही स्वादिष्ट होती है। इसे शुभ अवसर पर बनाया जाता है, जैसे कि गणेश चतुर्थी का पर्व आता है या फिर महालक्ष्मी पूजा होती है या फिर किसी विवाह शादी में ये पूरन पोली बनाई जाती है और ये मीठी पूरन पोली बनाते हैं। दोस्तों, हमारे यूपी में इसे नमकीन बनाया जाता है, तो आज हम आपको नमकीन पूरन पोली बनाकर बताएंगे और कुछ ट्रिक एंड टिप्स भी देंगे। और ये भी शुभ अवसर पर बनाते हैं, जब भी बहुएं घर आती हैं या फिर बेटियां पहली बार ससुराल से आती हैं तो ये पूरन पोली बनाई जाती है या फिर गुरु पूर्णिमा पर यह बनाया जाता है। बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाते हैं। दोस्तों, इसे बनाने के लिए आपको चने की दाल की आवश्यकता होगी। तो हमने यहाँ पे 500 ग्राम चने की दाल ली है और इसे हमने 4-6 घंटे पहले भिगो दिया था। ये अभी बिल्कुल भीग गई है और जस्ट डबल हो गई है। इसे आपको एक दो पानी से साफ कर लेना है। और इधर हमने एक पैन लगाया है। पैन हमारा गर्म हो चुका है। अब इसके अंदर हम डालेंगे दो बड़े चम्मच ऑयल। आप इसे घी में भी बना सकते हैं, लेकिन ऑयल में बना से, बनाने से ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो अब इसके अंदर हमें कुछ खड़े मसाले ऐड करने हैं। तो हमने यहाँ पे एक चम्मच जीरा लिया है, आठ से दस काली मिर्च है, आठ से दस लौंग है, एक काली वाली इलायची है, आप हरी इलायची भी ले सकते हैं। और इसके अंदर डालेंगे कुछ हरी मिर्ची। तो आप लाल मिर्च भी ले सकते हैं, लेकिन हम लोग हरी मिर्ची ज्यादा यूज करते हैं, तो हमने यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग हरी मिर्च ली है। और इसमें डालेंगे खड़ा धनिया, ये जो मसाले वाली धनिया होती है, एक चम्मच हमने यहाँ पे लिया है। इन सारे मसालों को आपको इसी ऑयल में डाल देना है और आपको साथ में एक पिंच हींग भी डालना चाहिए। तो इस तरह से सभी मसाले जब हल्के से सौते हो जाए तब आपको इसमें डालना है एक चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी को हल्का सा पका लें। अब इसमें आपकी जो दाल है इसे आपको डाल के दो चार बार इसे इस तरह से चला देना है। जब अच्छे से दाल मिक्स हो जाए, अब इसके अंदर आपको डालना है पानी। तो पानी जैसे कि एक से डेढ़ कप आप ले सकते हैं, ये बड़ा कप है, आप देख सकते हैं, यानी चने की दाल के लेवल तक आपका पानी होना चाहिए। तो हम यहाँ पे पैन में बना रहे हैं, आप चाहें तो इसे कुकर में बना सकते हैं। तो इस तरह से आप इसे पकाएं और इसके अंदर अब हम नमक ऐड करेंगे। तो नमक आप स्वाद अनुसार करिए और इसे एक ढक्कन से आप ढककर इसे गलने तक पका लें। और दोस्तों, जब तक ये पक रहा है तब तक आप आटा लगा सकते हैं। तो पूरन पोली बनाना हो या फिर कोई भी स्टफिंग पराठा आपको बनाना है तो इसके लिए जब भी आप आटा लगाएं तो आटे की डो में आपको थोड़ा सा गुनगुने दूध में एक चम्मच चीनी लेना चाहिए और उसे घोल लें। अब इस तरह से आप पहले उसे मिक्स करें आटे में और फिर गुनगुने पानी से आप डो तैयार करेंगे तो आपका जो आटा बनेगा बहुत ही सॉफ्ट रहता है। तो जैसे हम रोटियों के लिए आटा लगाते हैं बिल्कुल मुलायम सॉफ्ट, उसी तरह से आपको एक डो तैयार कर लेना है कुछ इस तरह से।
और अब हम देख लेते हैं कि हमारा जो दाल है वो पक रहा है कि नहीं। दोस्तों, इस तरह से देखिए दाल बिल्कुल पक गई है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और बहुत ज़्यादा इसे आपको गलाना नहीं है इस तरीके से, और थोड़ा थोड़ा पानी रहे तभी आप गैस की फ्लेम को बंद कर दें और इसे एक प्लेट में निकाल के ठंडा कर लें। और जब ठंडा हो जाए तब आप इसे मिक्सर में थोड़ा थोड़ा करके ग्राइंड करें। और इसमें और भी चीज़ें ऐड करनी होती हैं, तो जैसे हम लोग यहाँ पे कुछ लहसुन की कलियां और एक चम्मच खड़ा जीरा और थोड़ा सा हरा धनिया और थोड़ा सा आपको इसमें मिर्ची भी ऐड करनी चाहिए। तो इस तरह से आप टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डाल सकते हैं। यदि आप कच्चा लहसुन नहीं पसंद करते हैं तो आप ना डालें। तो आप सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें। कभी-कभी क्या होता है कि हमारी दाल की जो स्टफिंग होती है बहुत ही भरभरी हो जाती है, यानी कि जब भी हम उसमें भरते हैं तो वो बिल्कुल गिरने लगती है। यदि ऐसी प्रॉब्लम आती है तो आपको इसमें एक उबला हुआ आलू डाल देना चाहिए। ऐसा करने से वो बहुत ही सॉफ्ट हो जाती है और एक अलग सा टेस्ट आता है। तो, तो दोस्तों अभी हम आपको आलू माइक्रोवेव में भून के ले लेते हैं। तो ये देखिए एक आलू है, इसे हल्का सा आप इसमें कट लगा दें और इस तरह से माइक्रोवेव में डाल देंगे तो तीन से चार मिनट के अंदर आपके आलू बिल्कुल पक जाएंगे। ये देखिए हमने माइक्रोवेव में आलू रख दिया है, एक ही आलू हमने डाला है आपको दिखाने के लिए। अब बिल्कुल आलू सॉफ्ट हो गए हैं। अब इन्हें आपको ठंडा करके ये थोड़े से दाल में हम आपको मिक्स करके दिखा रहे हैं। इस तरह से आप मिक्स करेंगे तो इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाता है। और थोड़ा सा आपको नमक डाल देना है, क्योंकि नमक तो हमने चने की दाल के अकॉर्डिंग डाला था, और इसे साइड में रखना है। अब हमारा डो तैयार हो चुका है। अब हम पूरियां बना लेते हैं। तो पूरियां बनाने के लिए इस तरह से छोटे-छोटे पेड़े आपको निकाल लेने हैं। अब इसके अंदर आपको डालना है ये चने की दाल की स्टफिंग। कुछ इस तरह से आपको फटाफट से इसे स्टफ कर लेना है और हल्के हाथों से आप इस तरह से बेल कर तैयार कर लें। अब इन्हें आप सेक लें और हल्का हल्का आप इसे दबाते हुए सेकेंगे तो बहुत ही करारा बनता है। ये देखिए हमारे पराठे बिल्कुल सिक गए हैं और बहुत अच्छी टेस्टी पूरन पोली बनके तैयार हुई है। ये अब इसे हम प्लेट में लगा लेते हैं। दोस्तों इसके साथ हम लोगों के घर में बनता है आम का पना, जो कच्चा हरा आम आता है जिसे कच्ची कैरी भी कहते हैं, उसका पना बनाते हैं। तो चलिए हम आपको पना बना के दिखाते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। आम का पना बनाने के लिए आप पहले कच्चे आम को छील लें और उसे धो के उबाल लें। एक कप पानी में आप डाल दें, उबल जाएगा। और इस तरह से आप आम को उबालने के जब आपका आम उबल जाए तो इसे ठंडा कर लें। अब एक मिक्सर ग्राइंडर लीजिए, उसमें उबले हुए आम को डालेंगे और कुछ पुदीने के पत्ते डालेंगे। तो हमने यहाँ पे एक कप पुदीने का पत्ता लिया है, बहुत ही टेस्टी लगता है। और इसी के अंदर आपको सारी चीजें ऐड कर देनी है, जैसे कि काला नमक, भुना हुआ जीरा, सादा नमक और एक आप चाहें तो हरी मिर्ची भी ले सकते हैं। तो दोस्तों, शुगर ऐड करने के लिए जैसे यहाँ पे हमने शुगर सिरप बना के रखा हुआ है, आप चाहें तो इस तरह से इसमें चीनी भी डाल सकते हैं, लेकिन जो शुगर सिरप का टेस्ट होता है वो ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इस तरह से आप इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जैसा मीठा ज़्यादा कम पसंद करते हो, आपको चीनी ऐड करनी है और इसे अच्छे से ग्राइंड करना है। कुछ इस तरह से देखिए, हमारा ये बिल्कुल आम का जो पल्प था बिल्कुल अच्छे से ग्राइंड हो चुका है और जो पुदीने की पत्तियां हमने ज़्यादा डाली थी इससे इसका कलर बिल्कुल ग्रीन आया है। अब इसे एक बाउल में आपको निकाल लेना है और जैसे जैसे आपके परिवार में पतला या गाढ़ा जैसे ही टेस्ट पसंद करते हो उस तरह से आपको इसे थोड़ा सा पानी डाल के इसे पतला कर लेना है। कुछ इस तरह से ये बिल्कुल तैयार हो गया है। तो आप पूरन पोली, आम का पना और ये सब्जियों के साथ में इसका मजा लीजिए। अगली टिप है दोस्तों, जब भी आप अपने घर कद्दू की सब्जी बनाएं तो पंचफोड़न का इस्तेमाल किया करें। इससे क्या होता है, कद्दू की सब्जी का टेस्ट डबल हो जाता है। तो पंचफोड़न में क्या-क्या इस्तेमाल किया जाता है वह हम बताते हैं। जैसे इसका नाम है पंचफोड़न, तो पांच चीजों का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसमें सबसे पहले जाता है मेथी दाना और उसमें हम ऐड करेंगे जीरा और इसके अंदर जाएगी सौंफ और इसके अंदर डालते हैं खड़ी धनिया और इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा सरसों के दाने। तो ये पांच चीजों को मिला के पंचफोड़न बनाया जाता है और कहीं-कहीं मंगरेल भी इस्तेमाल किया जाता है। तो आप इन चीजों को मिला के एक कंटेनर में भर लें और जब भी आप सब्जियां बनाएं तो इन्हें यदि आप इस्तेमाल करेंगे तो उनसे सब्जियों का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। चाहे आप लौकी की सब्जी बना रहे हो या फिर कद्दू की सब्जी बना रहे हो, तो ये इन सभी चीजों में ये पंचफोड़न का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों अगला टिप है, जो ये आम का पना आपने तैयार किया है इसे बिल्कुल पतला शरबत के रूप में भी ले सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। दोस्तों इसे खाना खाने के साथ में लेते हैं तो हमारा डाइजेशन सिस्टम बहुत अच्छा रहता है। तो इसके लिए आपको एक अच्छी सी ग्लास लेनी है, उसमें दो तीन आइस क्यूब डालिए और उसमें जो आम का पना है तीन से चार चम्मच आपको ऐड करना है और उसमें डालना है चिल्ड वाटर इस तरह से और अच्छे से मिक्स कर देना है। अब आप पुदीने के पत्तियों से इसे गार्निश करें और ये देखिए आम का पन्ना बिल्कुल पीने के लिए तैयार हो जाता है। इस तरह से आप फ्रीजर में इसे स्टोर करके हफ्ते दस दिन तक रख सकते हैं और इसका टेस्ट ले सकते हैं। अगली टिप है दोस्तों भिंडी की सब्जी को लेकर। जब भी आप अपने घर में भिंडी की सब्जी बनाएं तो एक बार ये कलौंजी मसाला डालकर जरूर देखें। थोड़ा सा कलौंजी मसाला और साथ में अमचूर पाउडर यदि आप भिंडी की सब्जी में मिक्स करते हैं तो इससे भिंडी की सब्जियों का टेस्ट दोगुना हो जाता है और बहुत अच्छा लगता है।
अगली टिप है दोस्तों अचार को लेके। जैसे कि हमारे घर में इस तरह से अचार आते हैं और कभी-कभी इनका स्वाद बिगड़ने लगता है। आपके घर भी अचार खराब हो रहे हो तो आपको थोड़ा सा उसमें विनेगर ऐड करना है। जिस प्रकार से अचार की क्वांटिटी हो उसी प्रकार से आपको वन टीस्पून, टू टीस्पून उसमें विनेगर ऐड करके थोड़ा सा यदि आप धूप दिखा देंगे तो अचार का टेस्ट बिल्कुल बरकरार रहेगा और खराब नहीं होगा। तो दोस्तों ये थे कुछ ट्रिक एंड टिप्स। यदि हमारी वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें न्यू वीडियोस के लिए। Thank you.